Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं बनाने जा रही हूँ बिना लहसुन प्याज का एकदम ऑथेंटिक तरीके से kashmiri dum aloo. इसे मैं प्रेशर कुकर में बनाना बताऊंगी, जिसे आप काफ़ी आसानी से बना सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो kashmiri dum aloo बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे कश्मीरी मिर्ची। ये मेरे पास छः सात कश्मीरी मिर्ची है, तो इसका हम बीज निकाल देंगे। kashmiri dum aloo का कलर एकदम सुर्ख लाल होता है और वो कलर आता है इस कश्मीरी मिर्ची से। वैसे मिर्ची कम तीखी होती है, फिर ये हम बीज निकाल कर लेते हैं तो अच्छा कलर आएगा, तीखा नहीं होगा, क्योंकि हम ज़्यादा मिर्ची इसमें इस्तेमाल कर रहे हैं। अगर ऐसी वाली मिर्ची आपके पास नहीं है तो कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर है तो उसका इस्तेमाल कर सकते हैं इसकी जगह। और अभी मैं ना इसमें पानी डाल रही हूँ बिल्कुल गर्म, जिससे अच्छी तरह से सोख हो जाएगा और पल्पी बनेगा और बाद में इसका हम पेस्ट बनाएंगे। अभी हम बना रहे हैं kashmiri dum aloo का मसाला। तो दो छोटे चम्मच धनिया, एक छोटा चम्मच जीरा, एक छोटा चम्मच सौंफ और दालचीनी एक छोटा टुकड़ा लेना है, और इलायची, हरी इलायची है दो तीन, एक बड़ी वाली इलायची एक, लौंग तीन से चार, और इनको धीमी आंच पर रोस्ट करना है। इसका हल्का गोल्डन कलर आ जाए और अच्छी सी खुशबू आने लगे ना, तब तक इसे रोस्ट करिए। अब ये देख रहे हैं कितना अच्छा सा कलर आया है बिल्कुल। तो गैस को मैंने यहाँ पर बंद कर दिया है और गैस बंद करने के बाद इसमें मैं डाल रही हूँ एक छोटा चम्मच kasuri methi. फ्लेवर काफ़ी अच्छा आने वाला है। और kasuri methi मैंने लास्ट में डाला है क्योंकि पैन जो गर्म है ना उसमें ये गर्म हो जाएगा और क्रिस्प हो जाएगा। मसाले को थोड़ा ठंडा होने दें, उसके बाद इसे इसका पाउडर बना लेंगे। इस तरह से बना हुआ मसाला काफ़ी ज़्यादा खुशबूदार होता है और बहुत अच्छा टेस्ट भी आता है। और अभी ये जो मिर्ची हमने रखी थी सोख होने के लिए अच्छी तरह से, ये देखिए मिर्ची सोख हो गई, फूल गई है पूरी। अब इसे हम निकाल कर इसका पेस्ट बनाएंगे और इसका पेस्ट बहुत अच्छा बनता है, इसलिए हमेशा मिर्ची को भिगो लें गर्म पानी में और इसे बिना पानी डालकर इसका पेस्ट तैयार करेंगे। ये देखिए पीस चुका है, लेकिन अभी हमें और बारीक करना है। तो बारीक करने के लिए पानी नहीं, पानी की जगह दही डालें। और ये मैंने हाफ कप दही लिया है और थोड़ा दही डालकर इसे हम पीसेंगे। ये दही है, इसी से ग्रेवी हमारी बनने वाली है, मसाले में जाएगा। अभी ये बढ़िया से पीस गया है, तो अभी जो बचा हुआ दही है उसे भी डालकर थोड़ा सा फेंट लेंगे और ये बढ़िया सा मसाला हमारा तैयार हो गया है। अब इसे एक साइड में हम रख देंगे। दूसरी तरफ मैंने लिया है छोटे छोटे आलू। ये आधा किलो आलू है और कच्चे आलू हैं। इसका मैंने छिलका निकाल कर अच्छी तरह से वॉश कर लिया है और पानी को बिल्कुल ड्रेन कर लिया है। अगर बड़े आलू हैं तो आप क्या करें ना, दो से चार टुकड़ों में काट लें, जैसे भी हों, और उसको डीप फ्राई करेंगे हम तेल में डायरेक्ट डालकर। और जो तेल है ना, हाई से मीडियम फ्लेम पर रखना है और इसे फ्राई करते जाना है जब तक ये गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाता, बढ़िया सा कलर नहीं आ जाता है, बिल्कुल ऐसा। और जैसे हम फ्राई करेंगे ये कुछ फिफ्टी से फोर्टी परसेंट ये कुक हो जाता है उसी समय।
और अभी हम तेल से बाहर निकालेंगे और आलू को ना ठंडा होने देंगे। जब ये ठंडा हो जाएगा तो इसे आप टूथपिक से या फोर्क से होल बना लें छोटे छोटे, ताकि जब हम इसे पकाएंगे ग्रेवी में तो ग्रेवी का मसाला इसके अंदर जा सके। तो सारा हमने ये प्रोसेस कर लिया। अब चलिए पकाते हैं। तो प्रेशर कुकर में पका रही हूँ तो इसमें मैंने तेल डाला है तीन से चार बड़े चम्मच। सरसों का तेल है, आप जो भी तेल खाते हैं उसे ले सकते हैं। यहाँ हींग डालेंगे एक चौथाई छोटा चम्मच, हल्दी पाउडर आधा छोटा चम्मच, और ये तीखी वाली मिर्ची है जो एक से डेढ़ चम्मच आप डाल लीजिए। और इसे तेल में हम फ्राई करेंगे। इस समय आपको ना गैस बंद कर देना चाहिए, नहीं तो मसाले जल जाएंगे। और एक छोटा चम्मच अदरक को मैंने कद्दूकस करके डाला है। आपके पास सौंठ का पाउडर है ना तो उसे भी ऐड कर सकते हैं। और फटाफट तुरंत इसमें हम डालेंगे दही और मिर्ची का पेस्ट और इसे पकाएंगे। जार में थोड़े मसाले लगे हैं तो उसमें थोड़ा पानी डालकर उस मसालों को भी निकाल कर इसमें हम डाल देंगे और थोड़ी देर पकाइए, ज़्यादा नहीं, एक से डेढ़ मिनट इसे पकाना है। ज़्यादा देर पकाएंगे तो मिर्ची में से कड़वापन आएगा, इसलिए बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है। ये देखिए थोड़ी देर पकाया और बढ़िया सा तेल ये छोड़ दिया है। धीमी आंच पे ही पकाइएगा, इसे तेज़ आंच पे नहीं पकाइएगा। अब हम इसमें डालेंगे इंस्टेंट मसाला जो हमने बनाया था। अगर आपके पास इस तरह से मसाला बनाने का सामान नहीं है सारा, तो आपको अगर पिसा हुआ पाउडर है ना, धनिया जीरा सौंफ, तो उसे डाल सकते हैं। गरम मसाला आप जब दही डाल रहे हैं उसी वक्त डालिए और थोड़ा सा भून लें। और ये मसाला हमारा बिल्कुल भुना हुआ है तो पकाना नहीं है ज़्यादा देर। आप इसमें पानी डालें तुरंत। एक कप पानी मैंने डाला है और इसे हम प्रेशर कुक करेंगे तो ज़्यादा पानी की आवश्यकता नहीं है, बहुत कम समय में हो जाता है। तो नमक डाल लें स्वाद के अनुसार और इस ग्रेवी में उबाल आने दें। जब ग्रेवी में पूरा अच्छी तरह से उबाल आ जाए तो गैस को धीमा करें और इसमें फ्राई किए हुए आलू को डाल देंगे। और इसके बाद हम इसे ढक कर एक विजिल आने तक पकाएंगे, लेकिन गैस आपको धीमा ही रखना है। धीमी आंच में ही एक सीटी आनी चाहिए और जब एक सीटी आ जाएगी तो गैस को बंद कर दें और अपने आप इसे इसका प्रेशर निकलने देंगे। और ये देखिए हमारा dum aloo तैयार है। लेकिन मुझे इसकी जो ग्रेवी है ना थोड़ी सी पतली दिख रही है। अगर आपको ऐसी ग्रेवी चलेगी तो आप ऐसे रहने दें, लेकिन मैं इसे चाहती हूँ कि थोड़ा थिक करना और इसे मैं चपाती के साथ सर्व करना चाहती हूँ। अगर आप राइस के साथ सर्व करना चाहते हैं तो थोड़ा पतला भी रख सकते हैं। तो मैंने इसे थोड़ा थिक कर लिया है। गैस को ऑन करके एक से डेढ़ मिनट में ये आराम से हो गया। अभी मुझे मिल गया है बिल्कुल परफेक्ट कंसिस्टेंसी आलू दम की। तो अब मैं गैस को बंद कर दे रही हूँ और इसे आप गर्मा गर्म रोटी, पराठा, पूरी या राइस के साथ या बिरयानी के साथ सर्व करिए, बहुत मज़ेदार लगता है। आप इसका कलर देख रहे हैं ना, कितना सुंदर सा लाल कलर आया है और ये कलर आया है कश्मीरी लाल मिर्ची से। आपको मेरी recipe कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगता है तो इसे लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें। Thank you, bye bye.